Hi I am Aryan. आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज हम सीखने जा रहे हैं TENSE क्या है, TENSE कितने प्रकार के होते हैं और TENSE किसे कहते हैं। अगर आप TENSE सीख जाते हैं तो TENSE से ही बहुत सारे इंग्लिश बेसिक रूल्स आप सीख सकते हैं और बेसिक रूल्स TENSE के माध्यम से सीख जाने के बाद आपको इंग्लिश इजी लगने लगती है। तो आइए TENSE किसे कहते हैं, जिस माध्यम से कार्य का समय के साथ संबंध का पता चलता है। कार्य किस रूप में है, जैसे कार्य वर्तमान में हो रहा है या बीते हुए कल में हो गया है या आने वाला कल में होगा, यही TENSE यानी काल है। TENSE के तीन प्रकार होते हैं। एक प्रेजेंट TENSE जिसे वर्तमान काल कहते हैं, जो अभी हो रहा है। दूसरा है पास्ट TENSE यानी भूतकाल बोलते हैं इसे हिंदी में, जो बीत गया है। और तीसरा है फ्यूचर TENSE जो आने वाला है, इसे भविष्यकाल कहते हैं। तो TENSE के तीन प्रकार हुए, present tense, past tense, future tense. तीनों या प्रत्येक TENSE के चार रूप हुए। फर्स्ट है इंडेफिनिट या सिंपल TENSE, सेकंड है कॉन्टिन्यूअस TENSE, थर्ड है परफेक्ट TENSE और फोर्थ है परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस TENSE. प्रत्येक TENSE या तीनों प्रकार के TENSE का चार चार रूप है, यानी चार चार रूप मिला के तीनों TENSE का बारह रूप हुए, यानी बारह TENSE का क्लास मैं आप लोग को कराने वाला हूँ। इन बारह TENSE आप सीख लीजिए तो आपको इंग्लिश सीखना और बोलना बहुत इजी हो जाएगा। आप इंग्लिश बोल सकते हैं, लिख सकते हैं और सीख सकते हैं। ये रहा प्रेजेंट TENSE का चारों प्रकार और उसका पहचान और फॉर्मूला। ये रहा पास्ट TENSE के चारों प्रकार और उसकी पहचान और उसका फॉर्मूला। और ये रहा फ्यूचर TENSE का प्रकार, तीनों प्रकार, और ये रहा चौथा प्रकार और उसका फॉर्मूला। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं तक। अब मैं आप लोगों को नेक्स्ट क्लास में प्रेजेंट TENSE के बारे में बताने वाला हूँ। अभी टोटल बारह क्लास TENSE का बताऊंगा आप लोगों को, जिसमें हम प्रत्येक TENSE के फॉर्मूला, पहचान और सेंटेंस को बनाना सीखेंगे। तो ये वीडियो यहीं तक। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट लाइक ज़रूर करें और नेक्स्ट वीडियो में बने रहें।
वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।